हेलो फ्रेंड, मैं दिया आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Open4Profit में। और दोस्तों आज के इस इवनिंग सेशन के अंदर फटाफट हम लोग जायज़ा लेते हैं कि कल Nifty BankNifty किस हिसाब से मूव करेगा। जैसे हमने आज के लिए तैयारी की थी, जो लेवल्स हमने बताए थे एग्जैक्टली उसी हिसाब से हुआ। तो निफ्टी में गैप अप से ओपन हुआ, एक लेवल के ऊपर ओपन हुआ जो हमने डिसाइड किया था, और वहाँ से अगर लॉन्ग किया होता तो आप देख सकते हैं target one, target two, target three, target four तक चीज़ें कंप्लीट हो गई हैं। ओके, और यहाँ पे भी हमें जो एक इंडिकेशन मिलता है बुलिश सिनेरियो है, और राइट now इसकी जो प्राइस है fourteen thousand five twenty six. Bank Nifty की बात करते हैं तो बैंक निफ्टी में भी गैप अप से ओपन हुआ। ओके, और इसमें हमने बात की थी कि अगर thirty two thousand two twenty के ऊपर होता है देन वी शुड लॉन्ग. उससे पहले हमें लॉन्ग नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि वो थोड़ा सा खतरा हो सकता था। तो इसके बाद भी हमने ओपन किया तो जो प्राइस गया था लगभग thirty two thousand four thirty seven, यानी कि दो सौ ढाई सौ पॉइंट का हमें यहाँ पे इजाफा हुआ, प्रॉफिट बना, चीज़ें यहाँ पे बुलिश हैं। और ये मैंने फाइव मिनट का चार्ट ओपन करके रखा है दोनों जगह। अभी मैं आपको एक एक करके बताता हूँ चीज़ें किसमें हमें क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं निफ्टी की बात करते हैं। ओके, निफ्टी की हम बात करते हैं और निफ्टी के कुछ लेवल्स मैंने निकाल के रखे हैं कल के लिए, और यहाँ पे चीज़ें थोड़ी सी पॉजिटिव लग रही हैं। यहाँ पे हम जो चीज़ें देख रहे हैं, सबसे पहली चीज़ जो मैंने आप लोग को एक वीडियो में बताई थी कि हंड्रेड मूविंग एवरेज जो होता है, जिसको हम कहते हैं बाय दिस डिप, ठीक है। आप मूविंग एवरेज की जो सीरीज़ वाली वीडियो है उसको प्लीज़ चेक कर लेना, उस पर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो मूविंग एवरेजेस दिए हैं उनके मतलब क्या होते हैं, क्या इंडिकेट करते हैं, वो मैंने बताया है। तो हंड्रेड जो मूविंग एवरेज होता है वो ये होता है कि अगर वहाँ पे आके ऊपर आता है तो इसका मतलब ये रहता है कि बाय दिस डिप. ओके, तो यहाँ से जब तो प्राइस वापस ऊपर गया, हमें बाय का सिग्नल मिला और इसके साथ मैकडी जो था वो भी पॉजिटिव हो गया, बॉलिंगर बैंड जो है वो भी अच्छा खासा उसके साथ प्राइस लग के चल रहा है। अभी तक बॉलिंगर बैंड के अपर बैंड को इसने ब्रेक नहीं किया है। ओके, और यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे जो था प्राइस ऊपर जाने से पहले नीचे वाले बैंड को इसने ब्रेक किया था, फिर गैप अप से ओपन हुआ प्राइस, यानी कि चीज़ें फिर पॉजिटिव हो जाती है फटाफट। और यहाँ पे हमें वेट करना है कि अगर जो कैंडल है वो बॉलिंगर बैंड का जो अपर साइड है उसको अच्छे से ब्रेक करती है कि नहीं करती है, वो हमें देखना है, तब तक हमें वेट करना है। उसके साथ अगर हम यहाँ पे ए डी एक्स की बात करते हैं, डी आई प्लस और डी आई माइनस को यूज़ करते हैं तो वो भी हमें काफ़ी पॉजिटिव मोमेंटम बता रहा है। तो वो हमें बताता है डायरेक्शनल मूवमेंट एकदम स्ट्रॉन्ग है या कम है, ठीक है। तो वो यहाँ पे पॉजिटिव दिख रही है। अभी हमें इसमें क्या करना चाहिए, देखिए यहाँ पे निफ्टी जो है 14,718, ओके, 14,718 पे इसको यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, तो अगर उस लेवल तक जाता है तो प्लीज़ प्रॉफिट को बुक कर लें। और उससे पहले अगर यहाँ से पॉजिटिव तरीके से ओपन होता है तो आपके जो टारगेट्स होंगे वो होंगे 14,586, 14,630, 14,084 और उसके बाद 14,718 जो है वो इसका एक रेजिस्टेंस है। ओके, तो यहाँ तक प्राइस जा सकता है इसका। अब सपोज़ कीजिए कि प्लस वाला सिनेरियो नहीं रहता, यानी कि ऊपर ओपन नहीं होता है और कुछ गिरावट होती है, तब आपको क्या करना है। अगर सपोज़ कीजिए गिरावट होती है तब आपको वेट करना है कि 14,450 का लेवल ब्रेक होने का, या आप आ, सेफर साइड जाना चाहते हैं तो 14,467 का जब लेवल ब्रेक हो जाता है तो आप शॉर्ट कर सकते हैं इन ऑप्शंस और आप अपने टारगेट पकड़ सकते हैं 14,411, 14,321। अब दूसरा शॉर्ट पोजीशन हम कब ओपन कर सकते हैं, अगर 14,718 पे जाता है, यानी कि तेज़ी से अगर ओपन जाता है और 14,718 को हिट करके या 14,700 को हिट करके फिर नीचे की तरफ रिट्रेस होता है, तब आप वहाँ से एक शॉर्ट पोजीशन ओपन कर सकते हैं, क्योंकि वो थोड़ा स्ट्रॉन्ग एक रेजिस्टेंस है, तो वहाँ से पुल बैक हो सकता है। ठीक है, तो ये था हमारा एक निफ्टी का सिनेरियो। अब हम चलते हैं बैंक निफ्टी के ऊपर। ओके, बैंक निफ्टी का अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो बैंक निफ्टी जो है इसकी जो क्लोजिंग हुई है 32,424 और लगभग प्रीवियस जो इसकी क्लोज थी उससे 613 पॉइंट्स की बढ़त के साथ ये बंद हुआ है। हाई गया था 32,464 और लो गया था 31,863। मतलब कि पूरे दिन निफ्टी और बैंक निफ्टी के अंदर हमें बढ़त देखने को मिली। स्लो स्लो मूवमेंट्स थी लेकिन ऊपर की तरफ थी, तो वो अच्छी बात है अगर स्लो में चलती है तो। ओके, अब यहाँ से जो राइट now हमारा टारगेट क्या हो सकता है। ओके, अगर कल प्राइस ऊपर की तरफ ओपन होता है, thirty two thousand five eighty से ऊपर ओपन होता है, आप अपनी लॉन्ग पोजीशन खड़ी कर सकते हैं for a target of thirty two thousand seven fifty, thirty two thousand eight forty, thirty three thousand तक। 33,000 पे इसको रेजिस्टेंस मिलेगा, उससे पहले प्रॉफिट आप बुक कर लेना। अगर छोटा मोटा गैप के साथ नीचे ओपन होता है तो आप वेट करना thirty two thousand two thirty six का टूटने का, क्योंकि कल के दिन आ, हमने जो एक ब्रेकआउट लेवल पकड़ा था वो था 32,220 पकड़ा था इन बैंक निफ्टी की। ये ब्रेक होता है तब हम लॉन्ग करेंगे। तो अब अगर आपको शॉर्ट करना है तो इसी लेवल का वेट करना है कि ये लेवल टूटने तक। ओके, और फिलहाल मुझे यहाँ पे ये भी देखना है कि ये लेवल बॉलिंगर बैंड का जो अपर बैंड है उसको एक बार ब्रेक करे बाहर की तरफ, तो वो अभी तक हुआ नहीं है तो प्राइस ऊपर जा सकता है। ओके, तो ये हमारा सिनेरियो है और 32,230 से नीचे आता है तो आप एक शॉर्ट ओपन कर सकते हैं for a target of 31,964, 31,780 और 31,650 का आप एक लेवल पकड़ सकते हैं। ठीक है, तो बहुत सिंपल चीज़ें हैं और टेक्निकली सारी चीज़ें मैंने इस पर डाल के रखा है। मूविंग एवरेजेस डाल के रखा है, बॉलिंगर बैंड डाल के रखा है, मैकडी डाल के रखा है, आरएसआई डाल के रखा है, ADX, DI plus, DI minus, मतलब जो भी technical analysis पे हम बात करते थे उसको आसान कर दिया है मैंने, ठीक है। मैंने अपना जो कस्टम इंडिकेटर है उसको उस हिसाब से क्रिएट कर दिया है कि मेरे को बार बार चीज़ें देखना पड़े और आपस में ये सारी चीज़ें खुद कैलकुलेट करके हमें बता देगी सही लेवल कौन सा है, सही पॉइंट कौन सी एंट्री की, सही एग्जिट कब है। कभी-कभी हमें मैकडी बता देगा, कभी-कभी हमें बॉलिंगर बैंड बता देगा कि यहाँ से हमारी एंट्री है, लेकिन हमें एडीएक्स बता देगा कि नहीं अभी एंट्री नहीं है, ठीक है, अभी मोमेंटम नहीं है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बहुत मायने करती हैं। इसके लिए प्लीज़ जो technical analysis वाली वीडियो है आ, उनको आप देख लो, आपको बहुत अच्छा खासा आइडिया मिलेगा। और इसके बाद जो एक वीडियो आएगी आ, उसके अंदर मैं आ, कुछ और टेक्निकल एक्सपेक्ट्स हैं उनको कवर करूँगा ताकि आप लोग के लिए चीज़ें और आसान हो जाए, ठीक है। और इसके बाद कुछ आप लोग ने स्टॉक्स के बारे में पूछा था, H D F C bank C के बारे में पूछा था, तो वो मैं आपको हमारा जो यूट्यूब कम्युनिटी पोस्ट है वहाँ पे मैं डाल दूँगा कि कौन-कौन से जो स्टॉक्स हैं उनके ऊपर आपको नज़र रखनी है कल के लिए, ठीक है। तो ये था एक quick update on Nifty bank Nifty with all the target, support and resistance मैंने आप लोगों को बता दिया है। <laughs> वीडियो पसंद आई होगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ज़रूर करना। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि जो भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस होती हैं वो आप लोग से मिस ना हो। तो इसके बाद और भी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आएंगी, ऑन फॉरेक्स आएगी, क्रिप्टो आएगी, stock market पे भी आएंगी और technical analysis के ऊपर भी आएगी। तो चैनल के साथ बने रहिए ताकि ये सारी चीज़ें आप लोग से मिस ना हो। तो जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए take care, have a great day.